अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक और मज़े में होंगे। kitchen with api में मैं आप सबको welcome करती हूँ। और आज हम अपने किचन में बनाएंगे वाइट राइस यानी सफ़ेद चावल की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। वाइट राइस बनाने के लिए हमने आधा किलो चावल, वन टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, एक बड़ी इलायची, कुछ दाने लौंग और काली मिर्चों के लिए हैं, दो से तीन पीस दालचीनी, तीन से चार तेज़पात के पत्ते और नमक का इस्तेमाल अकॉर्डिंग टू your test. सबसे पहले चावल हम साफ़ करेंगे। इसके बाद इन्हें तीन से चार बार पानी से वॉश करेंगे ताकि इसमें जो भी डस्ट है वो अच्छी तरह साफ़ हो जाए। इसके बाद हम इसे आधे घंटे के लिए पानी में भिगो कर साइड में रख देंगे। और अब एक बर्तन में हाफ कप ऑयल डालेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख देंगे। और जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें मिक्स गरम मसाला डालेंगे और इन्हें हल्का सा फ्राई करेंगे। गरम मसाले के इस्तेमाल से चावल और ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। और अब हम इसमें पानी डालेंगे। आप लोग भी पानी एहतियात से डालिएगा क्योंकि ऑयल गर्म होता है, इसलिए आप एहतियात से पानी डालिएगा। और अगर आप बिगनर्स हैं तो फिर आप फ्लेम बंद करके इसमें पानी डालिएगा। और फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर पानी डालने के लिए प्याले का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मैंने दो प्याले चावल लिए हैं। और अब हम इसमें चिकन स्टॉक डालेंगे। ये ऑप्शनल है, लेकिन इसके इस्तेमाल से चावल और ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। बॉयल आने के बाद हम इसमें चावल डालेंगे और आप चावल के पानी को पहले ही निकाल लीजिएगा। इसके बाद चावल डालिएगा। और फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर पुराने चावल का इस्तेमाल किया है क्योंकि पुराने चावल बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और नए चावल ज़्यादा टेस्टी नहीं बनते। और अब हम इसमें हाफ टेबल स्पून नमक डालेंगे। फ्रेंड्स, हमने नमक इसलिए कम डाला है क्योंकि चिकन स्टॉक में भी नमक होता है। और फ्रेंड्स, आप सब ये बात याद रखिएगा कि चावल को हमेशा फुल फ्लेम पर पकाया जाता है, जब भी चावल खिले खिले बनते हैं। और जब इसका सारा पानी खुश्क हो जाएगा तो हम इसे हर साइड से अच्छी तरह चलाएंगे और दम के लिए रख देंगे।
दम करने के लिए हमने पहले इस पर कपड़ा ढका है और फिर इसे कवर कर देंगे। और आप कपड़े की जगह न्यूज़पेपर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और लो फ्लेम पर इसे पंद्रह मिनट्स के लिए रख देंगे। पंद्रह मिनट्स बाद हम्म मज़ेदार वाइट राइस बिल्कुल रेडी हैं। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इन्हें हर साइड से अच्छी तरह चलाएंगे। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि वाइट राइस कितने ज़बरदस्त बने हैं और चावल बनाने में टूटे भी नहीं हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी इस रेसिपी को फॉलो कीजिएगा और बताइएगा कि आपके वाइट राइस कैसे बने। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की रेसिपी वाइट राइस। उम्मीद है आप सबको पसंद आएगी। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ kitchen with api में। लेकिन जाने से पहले मेरे चैनल kitchen with api को सब्सक्राइब करना मत भूलें। रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।